सत्य के प्रयोग अथवा आत्मकथा, लेखक मोहनदास करमचंद गांधी, दूसरा भाग, विषय प्रिटोरिया में पहला दिन। मुझे आशा थी कि प्रिटोरिया पर दादा अब्दुल्ला के वकील की ओर से कोई आदमी मुझे मिलेगा। मैं जानता था कि कोई हिंदुस्तानी तो मुझे लेने आया ही न होगा और किसी भी हिंदुस्तानी के घर न रहने के वचन से मैं बंधा हुआ था। वकील ने किसी आदमी को स्टेशन पर भेजा न था। बाद में मुझे पता चला कि मेरे पहुँचने के दिन रविवार था, इसलिए थोड़ी असुविधा उठाए बिना वे किसी को भेज नहीं सकते थे। मैं परेशान हुआ, सोचने लगा कहाँ जाऊँ। डर था कि कोई होटल मुझे जगह न देगा। सन अठारह सौ तिरानवे का प्रिटोरिया स्टेशन 1914 के प्रिटोरिया स्टेशन से बिल्कुल भिन्न था। धीमी रोशनी वाली बत्तियाँ जल रही थी, यात्री भी अधिक नहीं थे। मैंने सब यात्रियों को जाने दिया और सोचा कि टिकट कलेक्टर को थोड़ी फुर्सत होने पर अपना टिकट दूँगा और यदि वह मुझे किसी छोटे से होटल का या ऐसे मकान का पता देगा तो वहाँ चला जाऊँगा या फिर रात स्टेशन पर ही पड़ा रहूँगा। इतना पूछने के लिए भी मन बढ़ता न था, क्योंकि अपमान होने का डर था। स्टेशन खाली हुआ। मैंने टिकट कलेक्टर को टिकट देकर पूछताछ शुरू की। उसने सभ्यता से उत्तर दिए, पर मैंने देखा कि वह मेरी अधिक मदद नहीं कर सकता था। उसकी बगल में एक अमेरिकन हबशी सज्जन खड़े थे। उन्होंने मुझसे बातचीत शुरू की। मैं देख रहा हूँ कि आप बिल्कुल अजनबी हैं और यह आपका कोई मित्र नहीं है। अगर आप मेरे साथ चले तो मैं आपको एक छोटे से होटल में ले चलूँगा। उसका मालिक अमेरिकन है और मैं उसे अच्छी तरह जानता हूँ। मेरा ख्याल है कि वह आपको टिका लेगा। मुझे थोड़ा शक तो हुआ, पर मैंने इन सज्जन का उपकार माना और उनके साथ जाना स्वीकार किया। वे मुझे जॉन्स्टन फैमिली होटल में ले गए। पहले उन्होंने मिस्टर जॉन्स्टन को एक ओर ले जाकर थोड़ी बात की। मिस्टर जॉन्स्टन ने मुझे एक रात के लिए ठिकाना कबूल किया और वह भी इस शर्त पर कि भोजन मेरे कमरे में पहुँचा देंगे। मिस्टर जॉन्स्टन ने कहा, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि मेरे मन में तो काले गोरे का कोई भेद नहीं है, पर मेरे ग्राहक सब गोरे ही हैं। यदि मैं आपको भोजन गृह में भोजन कराऊं तो मेरे ग्राहक बुरा मानेंगे और शायद वे चले जाएँगे। मैंने जवाब दिया, आप मुझे एक रात के लिए रहने दे रहे हैं, इसे भी मैं आपका उपकार मानता हूँ। इस देश की स्थिति से मैं कुछ कुछ परिचित हो चुका हूँ। मैं आपकी कठिनाई को समझ सकता हूँ। मुझे आप खुशी से मेरे कमरे में खाना दीजिए। कल तक मैं दूसरा प्रबंध कर लेने की आशा रखता हूँ। मुझे कमरा दिया गया। मैंने उसमें प्रवेश किया। एकांत मिलने पर भोजन की राह देखता हुआ मैं विचारों में डूब गया। इस होटल में अधिक यात्री नहीं रहते थे। कुछ देर के बाद भोजन के साथ वेटर को आता देखने के बदले मैंने मिस्टर जॉन्स्टन को देखा।
उन्होंने कहा, मैंने आपको कमरे में खाना देने की बात कही थी, पर मैंने उसमें शर्म महसूस की, इसलिए अपने ग्राहकों से आपके विषय में बातचीत करके उनकी राय जानी। आप भोजन गृह में बैठकर भोजन करें तो उन्हें कोई आपत्ति नहीं है। इसके अलावा आप यहाँ जितने दिन भी रहना चाहे रहे, उनकी ओर से कोई रुकावट नहीं होगी। इसलिए अब आप चाहे तो भोजन गृह में आइए और जब तक भी चाहे यहाँ रहिए। मैंने फिर उनका आभार माना और मैं भोजन गृह में गया। निश्चिंत होकर भोजन किया। दूसरे दिन सवेरे में वकील के घर गया। उनका नाम था ए डब्ल्यू बेकर। उनसे मिला। अब्दुल्ला सेठ ने मुझे उनके बारे में कुछ बता दिया था, इसलिए हमारी पहली मुलाकात से मुझे कोई आश्चर्य न हुआ। वे मुझसे प्रेम पूर्वक मिले और मेरे बारे में कुछ बातें पूछी, जो मैंने उन्हें बतला दी। उन्होंने कहा, बैरिस्टर के नाते तो आपका यहाँ कोई उपयोग हो ही न सकेगा। इस मुकदमे के लिए हमने अच्छे से अच्छे बैरिस्टर कर रखे हैं। मुकदमा लंबा है और गुत्थियों से भरा हुआ है, इसलिए आपसे मैं आवश्यक तथ्य आदि प्राप्त करने का ही काम ले सकूँगा। पर इतना फ़ायदा अवश्य होगा कि अपने मुवक्किल के साथ पत्र व्यवहार करने में मुझे अब आसानी हो जाएगी और तथ्यादि की जो जानकारी मुझे प्राप्त करनी होगी वह मैं आपके द्वारा मंगवा सकूँगा। आपके लिए अभी तक मैंने कोई मकान को तलाश नहीं किया है। सोचा था कि आपको देखने के बाद खोज लूँगा। यहाँ रंग भेद बहुत है, इसलिए घर मिलना आसान नहीं है। पर मैं एक बहन को जानता हूँ, वह गरीब है, भटियारे की स्त्री है। मेरा ख्याल है कि वह आपको टिका लेगी, उसे भी कुछ मदद हो जाएगी। चलिए हम उसके यहाँ चले। यो कहकर मुझे वे वहाँ ले गए। मिस्टर बेकर ने उस बहन को एक ओर ले जाकर उससे कुछ बातें की और उसने मुझे टिकाना स्वीकार किया। हफ्ते के पैंतीस शिलिंग देने का निश्चय हुआ। मिस्टर बेकर वकील थे और कट्टर पादरी भी थे। वे अभी जीवित है और आजकल केवल पादरी का ही काम करते हैं। वकालत उन्होंने छोड़ दी है। रुपए पैसे से सुखी है। उन्होंने मेरे साथ अब तक पत्र व्यवहार जारी रखा है। पत्रों का विषय एक ही होता है। वे अपने पत्रों में अलग अलग ढंग से ईसाई धर्म की उत्तमता की चर्चा करते हैं और इस बात का प्रतिपादन करते हैं कि ईसा को ईश्वर का एकमात्र पुत्र और तारणहार माने बिना परम शांति नहीं मिल सकती। हमारी पहली ही मुलाकात में मिस्टर बेकर ने धर्म संबंधी मेरी मनस्थिति जान ली। मैंने उन्हें बता दिया, मैं जन्म से हिंदू हूँ। इस धर्म का भी मुझे अधिक ज्ञान नहीं है। दूसरे धर्मों का ज्ञान भी कम ही है। मैं कहाँ हूँ, क्या मानता हूँ, मुझे क्या मानना चाहिए, यह सब मैं नहीं जानता। अपने धर्म का अध्ययन मैं गंभीरता से करना चाहता हूँ। दूसरे धर्मों का अध्ययन भी यथाशक्ति करने का मेरा इरादा है।
यह सब सुनकर मिस्टर बेकर खुश हुए और बोले, मैं स्वयं साउथ अफ्रीका जनरल मिशन का एक डायरेक्टर हूँ। मैंने अपने खर्चे से एक गिरजाघर बनवाया है। उसमें समय समय पर धर्म संबंधी व्याख्यान दिया करता हूँ। मैं रंगभेद को नहीं मानता। मेरे साथ काम करने वाले कुछ साथी भी हैं। हम प्रतिदिन एक बजे कुछ मिनट के लिए मिलते हैं और आत्मा की शांति तथा प्रकाश ज्ञान के उदय के लिए प्रार्थना करते हैं। उसमें आप आएंगे तो मुझे खुशी होगी। वहाँ मैं अपने साथियों से भी आपकी पहचान करा दूंगा। वे सब आपसे मिलकर प्रसन्न होंगे और मुझे विश्वास है कि उनका समागम आपको भी अच्छा लगेगा। मैं आपको कुछ धार्मिक पुस्तकें भी पढ़ने के लिए दूंगा, पर सच्ची पुस्तक तो बाइबल ही है। मेरी सलाह है कि आप उसे अवश्य पढ़िए। मैंने मिस्टर बेकर को धन्यवाद दिया और अपने बस भर रोज एक बजे उनके मंडल में प्रार्थना के लिए पहुंचना स्वीकार किया। तो कल एक ही बजे यही आइएगा, हम साथ ही प्रार्थना मंदिर चलेंगे। हम जुदा हुए। अधिक विचार करने की अभी मुझे फुर्सत नहीं थी। मैं मिस्टर जॉन्स्टन के पास गया, बिल चुकाया, नए घर में पहुंचा, वहाँ भोजन किया। घर मालकिन भली स्त्री थी। उसने मेरे लिए अन्नाहार तैयार किया था। इस कुटुंब से घुल मिल जाने में मुझे देर न लगी। भोजन से निबट कर मैं उन मित्र से मिलने गया जिनके नाम दादा अब्दुल्ला ने मुझे पत्र दिया था। उनसे जान पहचान हुई। हिंदुस्तानियों की दुर्दशा की विशेष बातें उनसे जानने को मिली। उन्होंने मुझसे अपने घर रहने का आग्रह किया। मैंने उन्हें धन्यवाद दिया और मेरे लिए जो व्यवस्था हो चुकी थी उसकी बात कही। उन्होंने मुझसे आग्रहपूर्वक कहा कि जिस चीज़ की भी आवश्यकता हो मैं उनसे मांग लूँ। शाम हुई ब्यालू की ओर। मैं तो अपने कमरे में जाकर विचारों के चक्कर में पड़ गया। मैंने अपने लिए तुरंत कोई काम नहीं देखा। अब्दुल्ला सेठ को इसकी सूचना भेज दी। मिस्टर बेकर की मित्रता का क्या अर्थ हो सकता है? उनके धर्म बंधुओं से मुझे क्या मिल सकेगा? ईसाई धर्म का अध्ययन मुझे किस हद तक करना चाहिए? हिंदू धर्म का साहित्य कहाँ से प्राप्त किया जाए? मैं एक ही निर्णय कर सका, मुझे जो भी पढ़ने को मिले उसे मैं निष्पक्ष भाव से पढ़ूं और मिस्टर बेकर के समुदाय को भगवान जिस समय जो सुझा दे सो जवाब दूँ। जब तक मैं अपने धर्म को पूरी तरह समझ न लूँ तब तक मुझे दूसरे धर्मों को अपनाने का विचार नहीं करना चाहिए। इस तरह सोचता हुआ मैं निद्रावश हो गया। विषय समाप्त।
यह प्रयास अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करें। धन्यवाद।